तो लास्ट एपिसोड्स के एंड में हमने देखा था कि Alex को जिया के साथ उस पैलेस में बर्ड फेदर मिल जाता है, जिसके बाद Alex वहाँ से बाहर आ जाता है। लेकिन वो किसी दूसरी ही जगह पर आ गया था और वो अकेला था, यानी उसके साथ जिया भी नहीं थी। लेकिन तभी उसकी तरफ़ एक बड़ा सा हाथ आता है। इसके बाद ये एपिसोड स्टार्ट होता है, जहाँ पर वो बड़ा सा हाथ Alex पर अटैक करते हुए उससे कहता है कि तुम बूटियन हॉल के दुश्मन हो। लेकिन Alex उससे बचकर अपनी स्पिरिचुअल पावर का इस्तेमाल करके उस हाथ को डिस्ट्रॉय कर देता है। लेकिन तभी वो आदमी जिसने वो बड़ा सा हाथ बनाया था, वो सामने आकर अचानक से Alex पर अटैक कर देता है। लेकिन Alex बड़ी आसानी से उसे देख लेता है और उस पर अटैक करके उसे दूर फेंक देता है। तब ये देखकर वो पर्सन Alex से कहता है कि आखिर मेरी स्पेशल टेक्निक का तुम्हारे ऊपर कोई भी असर क्यों नहीं हुआ। तब ये सुनकर Alex समझ जाता है कि ये आदमी कंफर्म जेसिका के बूटियन हॉल से है। इसीलिए Alex उससे कहता है कि अभी तुम्हारी ये टेक्निक जेसिका के जितनी पावरफुल नहीं हुई है। तब ये सुनकर वो आदमी Alex से पूछता है कि आखिर तुम जेसिका को कैसे जानते हो, जिस पर Alex कहता है कि वो तो मेरी छोटी बहन है। तब ये सुनकर वो आदमी कहता है कि जेसिका तुम जैसों से ताल्लुक नहीं रखती, जिस पर Alex उस आदमी से कहता है कि तुम नहीं जानते कि मैंने और जेसिका ने तो कई बार एक साथ ड्रिंक की है, इसीलिए तुम्हें इसे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तब ये सुनकर वो आदमी काफी गुस्सा हो जाता है क्योंकि वो जेसिका के बूटियन हॉल का मेंबर था, इसीलिए वो Alex पर एक मिटियोर किक का इस्तेमाल करता है। लेकिन Alex बड़े आराम से बगैर हिले ही अपनी स्पिरिचुअल पावर से उसे रोककर गोल गोल घुमाकर दूर फेंक देता है। लेकिन वो आदमी फिर से खड़ा हो जाता है और स्काई पेनिट्रेटिंग टेक्निक का इस्तेमाल करने लगता है। लेकिन तभी वहाँ पर जेसिका एक बूढ़े आदमी के साथ आ जाती है और उस आदमी को रोकते हुए उससे कहती है कि तुमने अभी ये टेक्निक अच्छे से नहीं सीखी है, इसीलिए बेहतर होगा कि तुम इसका इस्तेमाल मत करो। तब ये सुनकर वो आदमी जेसिका से कहता है कि Alex तुम्हारे बारे में उल्टा सीधा बता रहा था। तब Alex जेसिका से कहता है कि तुम्हारे इस मेंबर ने मुझ पर पीछे से अटैक किया था, मगर फिर भी ये मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाया, इसीलिए मैं तो बस इससे थोड़ा मजाक कर रहा था। तब जेसिका Alex से कहती है कि अच्छा हुआ तुम यहीं पर ही मिल गए, मैं काफी टाइम से तुमसे बात करना चाह रही थी। फिर जेसिका Alex को अपने पीछे आने के लिए कह देती है, जहाँ पर Alex भी उसके पीछे पीछे चला जाता है। जहाँ एक जगह पहुँचने पर जेसिका Alex को बताती है कि बूटियन पेविलियन मेरी बुटीक हॉल की एक ब्रांच है, तो मैं चाह रही थी कि तुम बूटियन पेविलियन ज्वाइन कर लो। तब ये सुनकर Alex कहता है कि तुम्हारे फोर फादर्स ने पहले ही बूटियन पेविलियन को खुद से अलग कर दिया था, इसीलिए अब तुम्हें उसकी बात नहीं करनी चाहिए। जिस पर जेसिका कहती है कि बहुत जल्द कुछ बड़ा आने वाला है, तो क्या तुम्हें किसी की हेल्प नहीं चाहिए होगी, इसीलिए मैं बस तुम्हारी हेल्प करना चाहती हूँ। तब Alex कहते हैं कि पिछली बार मैंने तुम्हारे हॉल में इस वजह से आने के लिए मना किया था क्योंकि तुम्हारे हॉल में David था, और इस बार मैं इसीलिए मना कर रहा हूँ क्योंकि तुम्हारे हॉल में फजूल लोग भरे हुए हैं जो बिल्कुल ही फजूल उल्टे सीधे काम करते रहते हैं, इसीलिए मैं उनके साथ नहीं रहना चाहता। जिस पर जेसिका कहती है कि जैसा तुम सोचते हो वैसा कुछ नहीं है, बल्कि मेरे हॉल्स के मेंबर तो बस अपनी पावर्स बढ़ा रहे हैं और हो सकता है कि आने वाले टाइम में तुम उन सबके सुप्रीम मास्टर बन जाओ। तब ये सुनकर Alex हंसते हुए कहता है कि मैं हमेशा फ्री रहना चाहता हूँ और तुम्हारी तरह किसी का पपेट नहीं बनना चाहता और अगर मुझे कुछ चाहिए भी होगा तो मैं उसे अपने आप ही हासिल कर लूंगा और जो चीज मुझे पसंद नहीं होती कोई भी मुझे वो करने पर मजबूर नहीं कर सकता। तब ये सुनकर जेसिका उससे कहती है कि मैंने बातों से तुम्हें बहुत मना लिया क्योंकि तुम बहुत खास हो, लेकिन अब बातों का टाइम खत्म हो गया है। ये कहते ही जेसिका Alex से लड़ने की फॉर्म में आ जाती है और Alex से पूछती है क्या तुम्हें डर नहीं लगता कि मैं तुम्हें यहाँ पर मार दूंगी ताकि आगे जाकर तुम मेरे मेंबर्स के लिए मुसीबत ना बनो। जिस पर Alex कहता है कि हाँ तुम कोशिश करके देख सकती हो, लेकिन यहाँ पर जेसिका कुछ नहीं करती और वापिस से नॉर्मल होकर Alex से कहती है कि बेशक तुम बहुत जिद्दी हो, लेकिन मैं भी कोई जालिम इंसान नहीं हूँ जो मैं तुम्हें यहाँ पर मार दूँ, इसीलिए तुम अभी यहाँ से चले जाओ। तब ये सुनकर Alex वहाँ से चला जाता है, जिसके बाद वो बूढ़ा आदमी जेसिका के पास आकर उसे कहता है कि आपने उसे क्यों जाने दिया, आज तो उसे मारने का बहुत अच्छा मौका था हमारे पास। जिस पर जेसिका उस बूढ़े आदमी से कहती है कि आप शायद भूल रहे हैं कि उसने पहले भी बहुत सारे लोगों को बड़ी आसानी से मार दिया, इसीलिए हमें हर चीज सोच समझ कर करनी होगी। उधर हम Alex को देखते हैं जो कि जंगल से मिले काफी खूबसूरत बर्ड पर बैठकर stone village जा रहा था, जहां जाते हुए वो बर्ड Alex से कहता है कि मैं अपनी होने वाली साथी को ढूंढने जा रहा था, लेकिन तुमने तो आज सारा प्लान खराब कर दिया। जिस पर Alex कहता है कि तुम मुझे stone village छोड़कर वहाँ से उसके लिए फिर चले जाना। लेकिन तभी हम नीचे कुछ लोगों को देखते हैं जो कि खाने के लिए उसी बर्ड पर निशाना लगाने वाले थे, लेकिन तभी उन्हें उस बर्ड पर Alex बैठा हुआ दिखता है, लेकिन वो लोग Alex को इग्नोर करके एक बड़ा सा रॉड उस बर्ड की तरफ फेंकते हैं जो सीधा जाकर उस बर्ड के विंग में घुस जाता है। जिसके बाद अब वो बर्ड तेजी से नीचे गिरने लगता है, लेकिन नीचे गिरने से पहले ही Alex उस बर्ड से उतर जाता है। जिसके बाद वो उस बर्ड के पास जाकर उससे पूछता है क्या तुम ठीक हो, जिस पर वो बर्ड Alex से कहता है कि तुम्हें मेरी हेल्प करनी होगी इन लोगों से बचने में। लेकिन तभी Alex को वहाँ पर कुछ लोगों के आने की आहट सुनाई देती है, जो वहाँ पर आकर कहते हैं कि ये क्या, ये बर्ड अभी तक नहीं मरा। इसके बाद उनमें से एक आदमी अपना रॉड वापस लेते हुए Alex से कहता है कि जल्दी से हमारे लिए इस बर्ड को तुम पका कर लाओ। जिस पर Alex कहता है कि अच्छा, लेकिन पकने वाले तो आज तुम सब हो। जब ये सुनकर उनमें से एक Alex पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन Alex उंगली से उस रॉड को रोककर खुद से दूर फेंक देता है। इसके बाद Alex उस पर एक अटैक करता है, लेकिन उनमें से एक दूसरा आकर Alex के अटैक को रोक देता है और वो Alex से कहता है कि तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम हम पर अटैक करो। ये कहकर वो आदमी अपने पॉइजन से Alex पर अटैक करता है, लेकिन उस पॉइजन का Alex पर कुछ भी असर नहीं होता, इसीलिए वो उस पॉइजन को हटाकर उन सबसे कहता है कि तुम अभी कमजोर हो। इसके बाद Alex तेजी से उस आदमी के पास जाकर उससे हैंड टू हैंड फाइट करके उसे पीछे धकेल देता है, जिसके बाद वो आदमी Alex के अटैक से बचने के लिए अपनी फैमिली की ड्रैगन शील्ड बाहर निकाल लेता है। तब वो शील्ड को Alex अपनी पावर से तोड़ने लगता है, लेकिन तभी वो रॉड वाला आदमी पीछे से आकर Alex पर अटैक करने की कोशिश करता है, लेकिन Alex उसे बचते हुए एक स्पिरिचुअल शील्ड बना लेता है, लेकिन वो आदमी Alex को एक बार फिर से पीछे फेंक कर उस पर अटैक करता है। तब Alex एक ट्रेजर शील्ड से उसके अटैक को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन वो शील्ड और वो रॉड दोनों ही काफी मजबूत थे, जिसकी वजह से वो दोनों पीछे हो जाते हैं। फिर वो रॉड वाला आदमी अपने साथियों से कहता है कि ये बच्चा हमसे लड़ने की कोशिश कर रहा है, इसीलिए चलो आओ हम सब इसे मार देते हैं। तब ये सुनकर उसका एक दोस्त उसके साथ मिल जाता है और वो दोनों मिलकर एक टेक्निक परफॉर्म करते हैं, जिसकी वजह से दोनों के दोनों ड्रैगन फॉर्म में आ जाते हैं। तब ये देखकर Alex काफी हैरान हो जाता है और उन दोनों ड्रैगन के अटैक को एक साथ रोकने लगता है। तब ये देखकर वो दोनों लोग जो कि ड्रैगन बने हुए थे हैरान हो जाते हैं, क्योंकि Alex को तो कुछ भी नहीं हुआ था। जिस पर Alex उन दोनों से कहता है कि तुम दोनों पावरफुल तो हो, लेकिन इतने भी नहीं कि तुम मुझे हरा सको। ये कहकर Alex उन दोनों को अपना लेवल दिखाता है, जिससे डरकर वो दोनों वहाँ से भागने लगते हैं। लेकिन Alex उन दोनों को पकड़ लेता है और उन्हें मारने के लिए एक टेक्निक परफॉर्म करने लगता है, जिसे देखकर उनके साथी Alex को कहते हैं कि अगर तुम इन्हें मार दोगे तो मास्टर तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। लेकिन Alex इस बात की परवाह नहीं करता और अपनी एक बर्मिलियन टेक्निक से उन दोनों को मार देता है। तब ये देखकर उनके साथी वहाँ से भाग जाते हैं और जाकर ये बात अपने मास्टर को बता देते हैं। फिर आगे हम stone village को देखते हैं, जहाँ पर शेन अपने स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग दे रहा था, लेकिन तभी Alex वहाँ पर आ जाता है और रात होने पर वो उनसे पूछता है कि आप तो काफी यंग हो गए हो, जिस पर शेन कहते हैं कि ये आपके पहले दिए हुए ट्रेजर की वजह से ही हुआ है। अब यहाँ पर वो बर्ड भी Alex के साथ stone village आया था और उसे यहाँ का सारा एनवायरनमेंट काफी अच्छा लगता है, इसीलिए अब वो यहीं पर रुकने का फैसला करता है। आगे हम देखते हैं Alex को, जो कि अपने फ्रेंड रॉय और अपने गांव के बाकी फ्रेंड्स के साथ आराम कर रहा था, जहाँ गांव के फ्रेंड्स उसे कहते हैं कि हम भी तुम्हारी तरह बन के रहेंगे। तभी उनमें से एक Alex से कहता है कि क्या stone village से बाहर तुम्हारी कोई फ्रेंड नहीं बनी। तब ये सुनकर Alex स्माइल करते हुए शर्माने लगता है। दूसरी तरफ हम David को देखते हैं, जो कि ड्रैगन को मारकर आने वाले मैच की प्रैक्टिस कर रहा था, क्योंकि उसे पता चल गया था कि Alex ने भी कुछ ड्रैगन्स को मारा है, लेकिन David को अपनी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं लग रही थी। उधर अगले दिन Alex गांव के बच्चों के साथ खेलने लगता है, जहां एक बार उसके पीछे एक लाइटनिंग डॉग भी पड़ जाता है, जिसकी वजह से Alex को तेजी से वहां से भागना पड़ता है। उधर David को अपने फोर फादर से अपने क्लैन यानी अपने कबीले और साथियों में से सबसे पावरफुल बन जाने का टाइटल मिल जाता है, क्योंकि David मार्शल आर्ट में काफी ताकतवर हो गया था। उधर हम Alex को छोटे बच्चों के साथ पूल में नहाते हुए देखते हैं। उधर David लावा में नहाकर अपनी बॉडी को स्ट्रॉन्ग कर रहा था। थोड़े टाइम बाद गॉड लेवल एरेना में Alex और David की लड़ाई की तैयारी होना शुरू हो जाती है। उधर Alex अपने stone village के ट्री गॉड पर लेटकर आराम कर रहा था। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि Sky Battle Field ओपन कर दिया जाता है, जिसकी वजह से लड़ाई देखने के लिए वहाँ पर लोग इकट्ठा होने लगते हैं और उन्हीं लोगों में से एक आदमी कहता है कि Sky Battle Field का गोल्ड लेवल एरेना इतना भी खास नहीं है जितना इसके बारे में एंशिएंट बुक्स में लिखा गया है। जब ये सुनकर एक बूढ़ा आदमी उसे बताता है कि कोई भी एरेना हो वहाँ पर होने वाली फाइट से फेमस होता है। और वैसे भी आज तक इस गॉड लेवल एरिना में Alex और David जैसे जीनियस पहले कभी नहीं लड़े, तो आज उनके लड़ने की वजह से ये एरिना इतना फेमस हो गया है। अब Sky Battle Field ओपन होने की वजह से एक एक करके वहाँ पर सभी बड़े लोग आने लगते हैं, जिनमें से सबसे पहले जबरदस्त एंट्री किंग मार्क अपने साथियों के साथ लेता है, यानी जिस किंग के महल में Alex ने बिल को मारा था। जिसके बाद वहाँ पर फायर किंग भी अपनी बेटी यानी जिया के साथ आ जाते हैं, जिन्हें देखकर वहाँ पर खड़े हुए लोग भी काफी हैरान हो जाते हैं कि ये दोनों भी आ जाए हैं फाइट देखने के लिए। साथ ही साथ रूबी भी अपने साथियों के साथ आ जाती है और बाद में फॉक्स गर्ल भी, जहाँ बाद में जेसिका भी अपने क्लैन मेंबर्स के साथ आ जाती है, जहाँ पर फॉक्स गर्ल Alex और David की लड़ाई देखने के लिए काफी एक्साइटेड थी, इसीलिए वो जेसिका से पूछती है कि क्या आज तुम्हारा क्लैन मेंबर David लड़ने के लिए तैयार भी है या फिर नहीं, जिस पर जेसिका कहती है कि आज तुम ये सब कुछ छोड़कर फाइट पर ध्यान दो। तभी David वहाँ पर बिल के क्लैन के मेंबर की स्पाइडर फॉर्म पर बैठकर जबरदस्त एंट्री लेता है, जिसे देखकर लोग कहते हैं कि David के पास डबल प्यूपिल है, जो कि लाखों में कुछ लोगों के पास होती है और इन लोगों को काफी पावरफुल भी माना जाता है। तो पता नहीं Alex David जैसी ताकतवर इंसान से क्यों लड़ना चाहता है, क्योंकि हम तो पहले ही जानते हैं कि David नहीं जीतना है इस फाइट में। अब David उस स्पाइडर फॉर्म से उतरकर एरिना में आता है, लेकिन तभी वहाँ पर वो गार्डियन भी आ जाता है जिसने Alex और David को Sky Battle Field में लड़ने के लिए कहा था। और आते ही वो कहता है कि Alex अभी तक फाइट के लिए क्यों नहीं आया, क्या वो फाइट नहीं करना चाहता? तब ये सुनकर जिया को भी फिक्र होने लगती है कि आखिर Alex अभी तक क्यों नहीं आया। लेकिन तभी उसी टाइम वहाँ पर अर्थक्वेक आने लगता है, साथ साथ आसमान का कलर भी रेड हो जाता है और वहाँ पर बिजली कड़कने लगती है। और फिर इन बादलों के बीच से Alex अपने ट्री गॉड की मदद से वहाँ काफी जबरदस्त एंट्री लेता है और उसके आने के बाद David Alex से कहता है कि मुझे तो लग रहा था कि तुम डर की वजह से यहाँ पर आओगे ही नहीं, जिस पर Alex कहता है कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है कि मैं यहाँ पर आता ही ना खुद को प्रूफ करने के लिए। लेकिन तभी वो स्पाइडर फॉर्म Alex से कहती है कि आखिर तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई David को चैलेंज करने की। तभी ये सुनकर जिया उस स्पाइडर फॉर्म से कहती है कि आज यहाँ पर David और Alex की फाइट है, ना कि तुम्हारी, इसीलिए तुम चुप रहो, क्योंकि तुम जानते हो कि Alex David को मारकर तुम्हारे पूरे क्लैन को भी खत्म कर सकता है। लेकिन तभी फायर किंग जिया को रिलैक्स करवा देते हैं। फिर यहाँ पर वो गार्डियन अनाउंस करता है कि आज तुम किसी भी तरह की मिस्टीरियस पावर का इस्तेमाल कर सकते हो। और इसके फौरन बाद Alex और David की फाइट स्टार्ट हो जाती है, जिसके बाद Alex और David तेजी से फिजिकल स्ट्रेंथ से लड़ने लगते हैं, जिनकी स्पीड वहाँ पर खड़े आम सोल्जर्स देख भी नहीं पा रहे थे। लेकिन फिर भी वो ये अंदाजा लगा लेते हैं कि David के जीतने के 80% चांसेस हैं, क्योंकि उसकी स्ट्रेंथ बिल्कुल बैलेंस्ड है। उधर Alex और David दोनों एक दूसरे को बराबर की टक्कर दे रहे थे, जहां मौके का फायदा उठाकर Alex David को किक करके दूर फेंक देता है। तब ये देखकर किंग मार्क काफी हैरान हो जाता है, लेकिन जिया बहुत ज्यादा खुश हो जाती है। लेकिन तभी David बोलता है कि अभी तो लड़ने के बहुत सारे तरीके बाकी हैं, जिस पर Alex कहता है कि चलो ठीक है, फिर से आ जाओ तुम। तब ये सुनकर David तेजी से Alex की तरफ जाकर उसे पंच मारता है, लेकिन उस पंच को पहले से ही Alex ने अपने पंच से रोक लिया था। अब यहाँ पर David Alex से कहता है कि मैंने जितना सोचा था तुम उससे कहीं ज्यादा बेहतर हो। तब Alex उसे कहता है क्या तुम चाहते हो कि मैं अपनी और पावर दिखाकर तुम्हें अभी मार दूं? उसी टाइम स्पाइडर फॉर्म David से कहती है कि तुम अपनी पावर को मत छुपाओ और इसे जल्दी से मारकर इस मैच को, इस फाइट को खत्म करो। तब ये सुनकर David अपना खास वेपन बाहर निकालता है, जिसे देखकर Alex भी वो गोस्ट वाली तलवार बाहर निकाल लेता है, जिस पर David कहता है कि लगता है तुम्हारे पास और तलवारें नहीं हैं जो अभी तक तुम इस टूटी हुई तलवार से लड़ रहे हो। जिस पर Alex कहता है कि David फिक्र मत करो, मेरी ये एक तलवार ही काफी है तुम्हें जान से मारने के लिए। इसके बाद वो दोनों अपने अपने हथियार से एक दूसरे पर अटैक करते हैं, लेकिन दोनों के ही अटैक्स बराबर थे, इसीलिए यहाँ पर कुछ भी नहीं होता। अब यहाँ पर David Alex से कहता है कि तुम तो ऐसे छोटे छोटे अटैक्स करके मुझे बोर कर रहे हो। तब ये सुनकर Alex उसे कहता है कि क्यों, क्या तुम्हारे पास कोई खास अटैक है? तब ये सुनकर David हंसने लगता है और तभी वहाँ पर तूफान आने लगता है। तब David कहता है कि इस दुनिया में कुछ ही ऐसे लोग हैं जिन्होंने मेरे इस अटैक को देखा है और आज तुम भी उनमें से एक होने वाले हो, क्योंकि इस अटैक से मैं तुम्हें तड़पा तड़पा कर मार दूंगा। तब ये सुनकर Alex उसे कहता है कि क्या बस तुम बोलते ही रहोगे या फिर कुछ करोगे भी? जिसके बाद David legendary unicorn step technique इस्तेमाल करने लगता है और उसे ऐसा करता देख सभी क्लैन के लोग अपने मेंबर्स को शील्ड से कवर करने लगते हैं और उनमें से कुछ को लगने लगता है कि Alex इस टेक्निक से नहीं बच पाएगा। उधर David के इस टेक्निक को इस्तेमाल करने की वजह से Alex के ब्लड फ्लो में चेंजिंग्स हो रही थी, जिसकी वजह से उसके मुंह से भी खून आने लगता है। साथ साथ उसके आसपास की जमीन भी टूट जाती है। साथ साथ आम सोल्जर्स की शील्ड में रहने के बावजूद भी उनको तेज सरदर्द होने लगता है। फिर Alex David से कहता है कि मुझे लगता था कि ये कोई डिस्ट्रक्टिव टेक्निक होगी, लेकिन ये तो कोई बकवास ही, कोई फजूल ही टेक्निक है। इसका मतलब ये है कि तुम बस बड़ी बड़ी बातें ही करते हो, बड़ी बड़ी फेंकते हो। तब ये सुनकर David कहता है कि अगर तुम मरना चाहते हो तो ठीक है। ये कहते ही David अपनी टेक्निक की पावर जल्दी जल्दी बढ़ाने लगता है और बढ़ाते बढ़ाते एक बड़ा सा फॉर्मेशन क्रिएट कर देता है, जिसके बाद उसके अंदर से एक एंशिएंट बीस्ट स्पिरिट बाहर आती है। तब ये देखकर Alex उससे कहता है कि बेशक तुम एंशिएंट बीस्ट ही इस्तेमाल क्यों ना कर लो, लेकिन हारोगे तुम ही। इसके बाद Alex उस बीस्ट पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन ऐसा करते ही उसका हाथ टूट जाता है, जिसके बाद वहाँ पर एक काफी बड़ा ब्लास्ट होता है, जिसके बाद हम Alex को काफी बुरी हालत में मलबे के नीचे देखते हैं और उसे ऐसी हालत में देखकर जिया और रूबी घबरा जाती हैं और वहाँ पर खड़े हुए David के क्लैन के लोग खुश होते हुए बोलते हैं कि David सच में नंबर वन है और उसकी ताकत का सामना करना इम्पॉसिबल है। उधर जेसिका के क्लैन की एक बूढ़ी औरत भी खुश होने लगती है क्योंकि उसे लग रहा था कि Alex मर गया है और अब David उनकी बूटियन हॉल को काफी फेमस कर देगा। लेकिन जेसिका दिल ही दिल में कह रही होती है कि Alex तुम्हारी पावर इससे कहीं ज्यादा थी, तो तुम अभी यहाँ पर कैसे हार सकते हो। लेकिन तभी उसी टाइम Alex के आसपास आग जलने लगती है, जिसे देखकर सभी लोग काफी हैरान थे क्योंकि Alex अभी भी जिंदा था। उसी टाइम Alex अपने चारों तरफ आग फैलाकर खड़ा हो जाता है, लेकिन अभी भी वो बहुत ज्यादा जख्मी हालत में ही था। लेकिन उसे जिंदा देखकर David भी काफी हैरान था कि आखिर Alex मेरे इस अटैक से जिंदा कैसे बच गया। और यहाँ पर जिया भी खुश होने लगती है, लेकिन फायर किंग जिया से कहते हैं कि इस फाइट को गौर से देखो क्योंकि ये फाइट हिस्ट्री में लिखी जाने वाली है और इनमें से ही एक आने वाले टाइम में यहाँ सभी क्लैन पर राज करेगा। उधर दूसरा किंग अपने दिल ही दिल में कहता है कि बुरा टाइम बहुत जल्दी आने वाला है, पता नहीं तुम दोनों में से कौन हम लोगों को बचाने की ज़िम्मेदारी लेगा। इस तरफ़ David Alex से कहता है कि मेरी इस टेक्निक से तो तुम्हारा सिर्फ़ हाथ ही टूटा है और लगता है कि मैं तुम्हें पूरी तरह समझ नहीं पाया, लेकिन हाँ अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा। और ये कहकर David Alex की तरफ़ बढ़ने लगता है, लेकिन तभी Alex उस पैलेस की बड़ी सी बर्ड से सीखा पहला अटैक इस्तेमाल करता है, जिसकी वजह से David हवा में ही रुक जाता है। तब ये देखकर वहाँ पर खड़े हुए लोग भी काफ़ी हैरान थे, लेकिन तभी Alex अपने हाथ को बिल्कुल ठीक कर लेता है, क्योंकि उसकी बॉडी बहुत ज़्यादा पावरफुल थी। फिर Alex David से कहता है कि तुम उस बेकार सी टेक्निक से मुझे मारने का सोच रहे थे, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं था। इसके बाद Alex अपनी एनर्जी अपने पंच में इकट्ठा करने लगता है और एनर्जी इकट्ठा करने के बाद David को ज़ोर से पंच मारता है। तब ये देखकर स्पाइडर और जेसिका की वो बूढ़ी औरत काफ़ी हैरान थी कि Alex इतना पावरफुल है। उधर Alex फिर से David के पास जाता है और उस बर्ड स्पिरिट का सेकंड अटैक इस्तेमाल करता है, जिसकी वजह से Alex की स्पीड काफ़ी तेज हो जाती है और वो तेज़ी से अलग अलग डायरेक्शन से David पर अटैक करता है। फिर Alex उस बर्ड का थर्ड अटैक इस्तेमाल करता है, जिसके बाद वहाँ पर वही बर्ड स्पिरिट फॉर्म में आकर David पर अटैक करती है और उसके ऐसा करते ही David को अपना पास्ट याद आने लगता है, जहाँ वो देखता है कि वो Alex के हाथों में है और Alex कभी भी उसे कुचल कर मार देगा। तब ये देखकर David कहता है कि मैं ऐसे नहीं मर सकता, क्योंकि यहाँ खड़े हुए लोगों की नज़रों में मैं बहुत पावरफुल हूँ। उसी टाइम Alex वहाँ पर आसमान से आग की बारिश करने लगता है, जिसे देखकर जिया कहती है कि Alex ने मुझसे ज़्यादा फायर किंगडम की अटैक सीख रखे हैं। आसमान से आग गिरने की वजह से वहाँ पर खड़े हुए आम लोग परेशान होने लगते हैं। फिर यहाँ पर फॉक्स गर्ल अपनी बहन जेसिका से कहती है कि लगता है तुम्हें भी घबराहट हो रही है कि David अब मरने वाला है, जिस पर जेसिका कहती है कि मैच अभी खत्म नहीं हुआ, इसीलिए तुम इस बारे में इतना मत सोचो। लेकिन जेसिका अपने दिल ही दिल में सोच रही होती है कि Alex ने इतने कम टाइम में अपनी पावर्स को बहुत ज़्यादा बढ़ा लिया है, तो लगता है कि हम फ्यूचर में एक दूसरे के दुश्मन बनकर रहेंगे। इसके बाद Alex उस बर्ड का फोर्थ अटैक इस्तेमाल करता है, जिसके बाद आसमान से आके बहुत बड़े बड़े गोले David पर गिरने लगते हैं, जिसकी वजह से वो ज़मीन पूरी तरह से टूट जाती है। तब ये देखकर वहाँ पर खड़े हुए लोग कहते हैं कि Alex ने तो डबल पीपल वाले आदमी को भी हरा दिया। उधर David को अपने फादर की बात याद आने लगती है, जहाँ David की फादर ने उसे उम्मीद लगाई हुई थी कि David के पास डबल पीपल होने की वजह से टाइम आने पर एक दिन वो पूरी दुनिया पर राज करेगा और उनकी फैमिली का नाम रोशन करेगा। लेकिन तभी David को अपने बचपन का एक सीन याद आता है, जहाँ पर उसकी मदर और बाकी सब उसे कहते हैं कि तुम्हारे पास यूनिक डबल पीपल टेक्निक है तो तुम्हें बड़ा होने पर इस दुनिया पर राज करना है, इसीलिए तुम कल से ही इस डबल पीपल टेक्निक की प्रैक्टिस करना शुरू कर दो। अब ये सुनकर David को बचपन में ही अपने कंधों पर बहुत ज़्यादा बोझ महसूस होता था, इसीलिए वो इस टेक्निक को अच्छे से इस्तेमाल नहीं कर पाता था, जिसकी वजह से उसकी मदर उसे रोज मारती थी, क्योंकि वो चाहती थी कि David ही सबसे पावरफुल बने, चाहे फिर उसे इसके लिए कुछ भी करना पड़े। फिर आगे जब Alex के नाना ने David की मदर को उसके साथ जुल्म करने की सजा में जेल में डाला था, तब David अपनी मदर को वहाँ पर देखने गया था, जहाँ पर David की मदर ने उससे कहा था कि तुम्हें किसी भी तरह करके सबसे ज़्यादा पावरफुल बनना है, चाहे फिर इसमें तुम्हें कुछ भी करना पड़े, लेकिन तुम किसी भी चीज़ की परवाह ना करना और दुनिया का सबसे पावरफुल इंसान बनना। अब उनकी इस बातचीत के कुछ ही दिनों बाद Alex के फादर David की मदर को मार देते हैं, जिसके बाद David ये ठान लेता है कि वो दुनिया का सबसे ताकतवर इंसान बनेगा, चाहे फिर उसे इसके लिए दुनिया के किसी भी इंसान को मारना पड़े। अब David को अपने बचपन की ये बात याद आ जाती है, जिसके बाद उसके आसपास काला धुआँ निकलने लगता है, जिसे देखकर Alex कहता है कि लगता है तुम अभी भी नहीं मरे। साथ ही साथ वहाँ पर खड़े हुए लोग भी ये कहने लगते हैं कि David अभी भी ज़िंदा है। उसी टाइम आसमान का कलर बिल्कुल पर्पल हो जाता है और आसमान से बड़ी बड़ी आँखें बाहर आने लगती हैं, जिसका मतलब है कि David अपनी डबल पीपल वाली टेक्निक को इस्तेमाल करने वाला है, जिसे देखकर जेसिका के क्लैन की वो बूढ़ी औरत कहती है कि अब तो Alex फंस चुका है, क्योंकि अब David उसके हर वार का मुकाबला कर पाएगा। लेकिन तभी David की वो डबल पीपल वाली आँख चमकने लगती है, जिसकी एनर्जी की वजह से उसके टूटे हुए हाथ पाँव भी ठीक हो जाते हैं, जिसे देखकर किंग मार्क भी काफ़ी खुश था। और अब David खड़ा होकर Alex से कहता है कि अब लड़ाई का मज़ा आएगा। तब ये देखकर वहाँ पर खड़े हुए लोग कहते हैं कि अब चाहे Alex जितना मर्ज़ी ताकतवर हो जाए, लेकिन वो David की इस फॉर्म का मुकाबला नहीं कर पाएगा, क्योंकि डबल पीपल वाले लोग हद से ज़्यादा ताकतवर होते हैं। उधर David ज़ोर से हंसने लगता है, जिसकी ऐसा करते ही आसमान में बनी आँखों से चेन निकलकर Alex को घेरने लगती है और Alex उनसे बचने की कोशिश करता है। तब ये देखकर David उससे कहता है कि तुम्हें क्या पता कि इस दुनिया भर का बोझ अपने कंधों पर कैसा फील होता है। तुम तो बस खुद को ही ठीक समझते हो, लेकिन तुमने तो मेरा बचपन ही मुझसे छीन लिया। उधर Alex पर बड़े बड़े पत्थर गिरने लगते हैं, लेकिन तभी David Alex को उन पत्थरों के बीच से निकाल कर हैंड साइन बनाकर Alex को मकड़ी के जाल में कैद कर लेता है और एक बड़ी सी स्पाइडर फॉर्म को बाहर निकालते हुए कहता है कि अब मैं तुम्हें दिखाऊँगा कि असली डर किसे कहते हैं, क्योंकि अब तक तो मुझे लड़ने में मज़ा नहीं आ रहा था। और David की ऐसा कहते ही David की स्पाइडर फॉर्म Alex को खा जाती है। तब ये देखकर जिया और रूबी घबराने लगते हैं, लेकिन मार्क इससे काफ़ी खुश था। साथ ही साथ लोगों को भी ऐसा लग रहा था कि David Alex से बेटर है। उधर स्पाइडर फॉर्म के अंदर Alex चेन से बंधा हुआ था, लेकिन तभी David उसे अपने डबल पीपल की मदद से बताता है कि मैं तुम्हारी बॉडी की हर एक पार्ट को टुकड़े टुकड़े कर दूँगा। लेकिन तभी Alex को उन चेन से बिजली के बहुत तेज झटके लगने लगते हैं। उसी टाइम Alex कहता है कि मैं यहाँ पर नहीं फंस सकता, इसीलिए वो अपनी सॉर्ड निकाल कर चेन्स को काट देता है और David की डबल प्यूपल स्पिरिचुअल आई पर उस सॉर्ड से अटैक करता है, जिसकी वजह से David की असली आँख भी इंजर्ड हो जाती है। इसके बाद Alex स्पाइडर फॉर्म को खत्म करके उसे बाहर आ जाता है, जिसे देखकर रूबी और जिया काफ़ी खुश हो जाते हैं और तभी David Alex से कहता है कि तुम इससे भी बच गए। तब Alex कहता है कि ऐसा इसलिए है क्योंकि तुम काफ़ी वीक हो, जिस पर David कहता है कि आहिस्ता आहिस्ता मुझे लड़ने में मज़ा आ रहा है और मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि मैंने डबल प्यूपल की असली पावर को इस्तेमाल ही नहीं किया। जिस पर Alex कहता है कि अच्छा तो फिर उसे भी इस्तेमाल करके तुम देख लो, तुम उसमें भी फेल हो जाओगे। इसके बाद David हैंड साइन बनाने लगता है, जिसकी वजह से वहाँ पर खड़े आम लोगों को तेज तेज आवाज़ें सुनाई देने लगती हैं, जिसकी वजह से उनके कानों में दर्द हो रही थी। लेकिन तभी वहाँ पर एक स्पिरिचुअल बेल आ जाती है, जिसके बाद David हँसते हुए Alex को उस बेल के अंदर खींचने लगता है, जिससे बचने की Alex काफी कोशिश करता है, लेकिन वो फिर भी उस बेल के अंदर कैद हो जाता है। तब ये देखकर वहाँ पर खड़े हुए लोगों में से एक आदमी कहता है कि ये तो काफी पावरफुल टूल है। उधर David Alex से कहता है कि तुमने मेहनत करके अपनी स्ट्रेंथ और ट्रेजर पावर बढ़ाई थी, लेकिन अब फिक्र मत करो, मैं तुम्हारे अंदर से उन सबको बाहर निकाल लूंगा। उधर बेल के अंदर Alex को लग रहा था कि जैसे उसकी सोल कोई उसे अलग कर रहा है, जिसकी वजह से Alex को काफी दर्द हो रही थी। लेकिन तभी Alex की सुप्रीम बोन वाली जगह चमकने लगती है, जिसे देखकर Alex कहता है कि मुझे जल्दी से यहाँ से निकलना होगा, वरना तो मैं यहीं पर ही मर जाऊंगा। इसीलिए Alex यहाँ पर अपनी कंबाइन वेल टेक्निक का इस्तेमाल करता है, जिसकी वजह से उसकी ताकत काफी बढ़ जाती है। जिसके बाद Alex को लगने लगता है कि उसकी बॉडी के टुकड़े होने वाले हैं, इसीलिए वो जल्दी से उस बेल पर वार करता है। उधर David को वो बेल अनस्टेबल होती हुई दिखती है, लेकिन देखते ही देखते उस बेल के टुकड़े होने लगते हैं, जिसका दर्द David को भी फील हो रहा था, लेकिन उसे समझ नहीं आ रही थी कि आखिर Alex ऐसा कैसे कर सकता है। उसी टाइम Alex उस बेल को डिस्ट्रॉय करके वहाँ से बाहर आ जाता है, जिसकी वजह से वहाँ पर एक काफी बड़ा ब्लास्ट होता है। तब ये देखकर David कहता है कि मेरी डबल पीपल वाली पावर ज्यादा ही इस्तेमाल हो गई, इसीलिए मुझे जल्द से जल्द Alex को खत्म करना होगा। और तभी वो Alex से कहता है कि तुम इस टेक्निक का इस्तेमाल करके उस बेल से बाहर आ गए, जिस पर Alex कहता है कि वो तो बस एक आम सी टेक्निक थी। तब ये सुनकर David उससे कहता है कि तुमने अभी मेरी पूरी ताकत कहाँ देखी है। उसी टाइम Alex David को अपना लेवल दिखाता है और वो था टेन केव्स का, जहाँ पर David भी अपने लेवल को सामने लाता है, जो कि Alex की तरह ही टेन केव्स लेवल था। तब ये देखकर वहाँ पर खड़े हुए सारे लोग काफी हैरान हो जाते हैं, क्योंकि दोनों के लेवल सेम ही थे, लेकिन उन्हें लगता है कि David के पास डबल प्यूपिल और सुप्रीम बॉन्ड की पावर भी है, जिसकी वजह से वो जीत भी सकता है। उधर Alex और David सोर्ड और एक वेपन से आपस में लड़ने लगते हैं, जहाँ पर Alex David को कहता है कि तुमने अपनी डिवाइन पावर काफी ज्यादा इस्तेमाल कर ली है, जिस पर David उसे कहता है कि तुम होते कौन हो मुझे ये बताने वाले, और देखना तुम्हें तो मैं मार ही डालूंगा। और तभी Alex David पर अटैक कर देता है। उसी टाइम David को याद आता है कि उसकी मास्टर ने उससे कहा था कि तुम्हारे पास भी एक दिल है, इसीलिए तुम भी एक अच्छे इंसान बन सकते हो। और तभी Alex David को बांध देता है और अपनी स्वॉर्ड की पावर बढ़ाकर तेजी से David की तरफ बढ़ता है। तब ये देखकर David उसे कहता है कि तुम मुझे नहीं मार सकते। उसी टाइम Alex David का गला काट देता है, जिसकी वजह से David के अंदर से बहुत सारी एनर्जी निकलने लगती है। तब Alex उसे कहता है कि तुमने बहुत ज्यादा पावर पहले ही इस्तेमाल कर ली थी, जिसकी वजह से तुम अब मरने वाले हो। तब ये देखकर वहाँ पर खड़े हुए लोग बातें करने लगते हैं कि क्या David हार गया, उसे तो अपनी सुप्रीम बोन पावर इस्तेमाल करने का मौका भी नहीं मिला। उधर मार्क और उस स्पाइडर फॉर्म को लगता है कि David इतनी जल्दी नहीं हार सकता, क्योंकि पुराने टाइम से ही डबल पीपल वाले लोग काफी ताकतवर रहे हैं। लेकिन तभी वहाँ पर आसपास के पत्थर टूटते हुए एक जगह इकट्ठे होकर कई सारे पिलर्स बनाने लगते हैं। तब ये देखकर Alex को समझ नहीं आ रही थी कि आखिर यहाँ पर क्या हो रहा है। उसी टाइम जेसिका के क्लैन की वो औरत बताती है कि एक एंशिएंट टेक्निक की मदद से।
टाइम को पीछे किया जा सकता है। लेकिन पता नहीं David ने इतनी छोटी सी उम्र में ये सुप्रीम टेक्निक कैसे सीख ली, जिस पर जेसिका कहती है, लेकिन Alex भी काफी ताकतवर है। लेकिन तभी उस जगह का गार्डियन बोलता है कि मुझे नहीं लगता था कि ये फाइट इस लेवल तक पहुंच जाएगी और इसके लिए तो काफी बड़ा एरिना बनना चाहिए था। उसी टाइम उन सभी पिलर्स में से एनर्जी निकलकर एक जगह पर इकट्ठा होती है, जिसकी मदद से वहाँ पर David की एक काफी बड़ी स्पिरिचुअल फॉर्म बन जाती है। तब ये देखकर जिया कहती है कि ये तो चीटिंग कर रहा है। उधर फायर किंग भी इस टेक्निक को देखकर काफी हैरान थे। साथ ही साथ मार्क को भी लग रहा था कि अब Alex नहीं बचेगा। उधर David अपनी उस एनर्जी से अपने गले के कट को ठीक कर लेता है। ये देखकर Alex कहता है कि ये कैसी पावर है, और तभी David अपनी बड़ी वाली स्पिरिचुअल फॉर्म में चला जाता है, जिसके बाद Alex उस स्पिरिचुअल फॉर्म पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन वो उल्टा Alex पर अटैक करके उसे दूर फेंक देती है। तब ये देखकर Alex एक और बार ट्राई करके उस स्पिरिचुअल फॉर्म का एक हाथ काट देता है, लेकिन तभी वो स्पिरिचुअल फॉर्म अपने दूसरे हाथ का इस्तेमाल करके Alex को पत्थरों पर देकर मारती है और अपने कटे हुए हाथ को फिर से ठीक कर लेती है। तब ये देखकर Alex कहता है कि आखिर ये पावर कहाँ से आ रही है। उसी टाइम वो स्पिरिचुअल फॉर्म Alex पर अटैक कर देती है, जिसके बाद Alex को अपने ट्री गॉड दिखते हैं, जो Alex को बताते हैं कि तुम्हारा सफर अभी काफी लंबा है। लेकिन तभी Alex की बॉडी में एनर्जी काफी तेजी से फ्लो होने लगती है, जिसके बाद Alex उस स्पिरिचुअल फॉर्म के ट्रैप से बाहर आ जाता है। लेकिन तभी Alex अपनी वो बर्ड पावर बाहर निकालता है, जिसे देखकर वो स्पिरिचुअल पावर उसे कहती है कि तुम्हारे पास ऐसी और कितनी टेक्निक्स हैं, जिस पर Alex कहता है कि तुम्हें अभी सब कुछ पता चल जाएगा। ये कहकर Alex उस बर्ड स्पिरिट की एनर्जी एक जगह फोकस करके उसे इकट्ठा कर लेता है और उसे एक तलवार का रूप देकर स्पिरिचुअल फॉर्म के टुकड़े टुकड़े कर देता है। तब ये देखकर जिया काफी खुश हो जाती है और कहती है कि देखो Alex जीत गया। उधर हम देखते हैं David को, जो कि काफी इंजर्ड हो गया था, लेकिन तभी Alex उसके पास जाकर कहता है कि अब तुम हार चुके हो, जिस पर David कहता है कि नहीं, अभी मैं नहीं हारा, क्योंकि मेरी हाईएस्ट पावर अभी बची हुई है। तब ये सुनकर Alex उससे कहता है कि तुम्हारा फाउंडेशन काफी अनस्टेबल है। तब ये सुनकर David को गुस्सा आ जाता है और वो Alex पर डबल पीपल की पावर से अटैक करता है, लेकिन इससे Alex को कुछ नहीं होता। जब ये देखकर जेसिका के क्लैन की वो बूढ़ी औरत अपना सबसे ताकतवर वेपन बाहर निकालती है, क्योंकि वो David को मरता हुआ नहीं देख सकती थी, क्योंकि इस तरह से उसके हॉल की बदनामी हो सकती थी। इसीलिए वो Alex के बैक पर उस सीक्रेट वेपन से अटैक करती है, जिससे Alex को काफी दर्द होने लगता है। लेकिन तभी David भी डबल पीपल का इस्तेमाल करके Alex को काफी दूर फेंक देता है। तब ये देखकर जेसिका उस बूढ़ी औरत को स्लैप करते हुए उससे कहती है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इन दोनों की लड़ाई के बीच में आने की। उधर David जोर से हंसने लगता है और कहता है कि भले ही उस औरत ने पीछे से Alex पर वार किया था, लेकिन Alex की किस्मत में तो मौत ही लिखी है। इसी टाइम Alex अपनी सुप्रीम बॉन्ड की पावर को इस्तेमाल करने लगता है और उसके ऐसा करने की वजह से वहाँ पर खड़े हुए लोगों के सर में दर्द होने लगता है। और तभी Alex David से कहता है कि वो बोन तुम्हारी नहीं है, जिस पर David कहता है कि उस बोन पर किसी का नाम नहीं लिखा है और वैसे भी तो तुम मरने वाले हो। ये कहते ही David अपनी सुप्रीम बॉन्ड की गॉड रॉबरी टेक्निक इस्तेमाल करता है, जिसे देखकर वो फायर किंग कहते हैं कि एंशिएंट बुक के अकॉर्डिंग ये टेक्निक किसी को भी काट कर खत्म कर सकती है और तभी Alex पर उस टेक्निक का अटैक होने लगता है, जिसे Alex एक शील्ड की मदद से रोकने की कोशिश करता है, लेकिन वो ज़्यादा देर तक ऐसा नहीं कर पाता, जिसके बाद वहाँ पर एक काफ़ी बड़ा ब्लास्ट होता है, जहाँ Alex अपने निर्वाणा स्टेज में पहुँच जाता है, जिसका मतलब है मरने के बाद और दोबारा पैदा होने से पहले का टाइम, जहाँ पर Alex के पेरेंट्स उसे बताते हैं कि तुम्हें कभी भी अपने एक्सटर्नल पावर पर डिपेंड नहीं करना चाहिए, बल्कि इसके अलावा तुम अपनी पावर का अच्छा सोर्स ढूंढो। और तभी Alex की वो सुप्रीम बोन वाली जगह चमकने लगती है, जहाँ पर Alex समझ जाता है कि अब उसकी सुप्रीम बोन वाली पावर वापस आ चुकी है। तभी निर्वाणा स्टेज में Alex के ग्रैंडफादर उसे कहते हैं कि हम हमेशा तुम्हारे साथ रहेंगे। तब ये सुनकर Alex की आँखों में आँसू आ जाते हैं और वो अपने फादर और ग्रैंडफादर से कहता है कि आप बस मेरा वेट कीजिए, मैं बहुत जल्द आपको ढूंढ लूँगा। उधर बाहर असली दुनिया में Alex की सुप्रीम बॉन्ड अपनी एनर्जी Alex की पूरी बॉडी में फैलाने लगती है और उसकी ऐसा करते ही Alex को अब तक मिले अपने सभी दोस्तों और टीचर्स की याद आने लगती है और ठीक उसी टाइम Alex हवा में उड़ने लगता है, जहाँ उसके अंदर से काफ़ी तेज एनर्जी निकलने लगती है। तब ये देखकर वहाँ पर खड़े हुए सारे लोग काफ़ी हैरान थे कि Alex अभी भी ज़िंदा है। साथ साथ जिया और रूबी भी काफ़ी खुश थी और उसी टाइम David को ये समझ नहीं आ रही थी कि आखिर Alex के पास ये पावर्स कहाँ से आ रही हैं। उसी टाइम Alex निर्वाणा स्टेज से निकलकर वापस से अपनी असली बॉडी में आ जाता है, जहाँ पर वो आते ही David से कहता है, अब मैं तुम्हें दिखाऊँगा असली सुप्रीम बॉन्ड की पावर, जिसके बाद वो सुप्रीम बॉन्ड के सारे गेट एक्टिवेट कर देता है। ऐसा करते ही काफ़ी तेज एनर्जी David पर अटैक करती है, जहाँ पर David भी उस एनर्जी को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन उसी टाइम Alex बस अपनी उंगली के इशारे से ही उस एनर्जी की पावर काफ़ी बढ़ा देता है, जिसकी वजह से David उसे नहीं रोक पाता, जिससे उस एनर्जी से David की बॉडी पर कई बार वार होता है और इसके बाद वहाँ एक काफ़ी बड़ा ब्लास्ट होता है, जिसके फ़ौरन बाद हम David को देखते हैं, जो कि काफ़ी इंजर्ड पड़ा हुआ था और तभी Alex उस औरत का सीक्रेट वेपन बाहर निकालता है। तब ये देखकर जेसिका उस औरत से कहती है कि इतना खतरनाक वेपन Alex के पास चला गया है तो अब तुम क्लैन के सीनियर को क्या जवाब दोगी, क्योंकि इसके पीछे तुम्हारा हाथ है। तब ये सुनकर वो औरत काफ़ी दुखी हो जाती है और तब Alex उस सीक्रेट वेपन से David पर अटैक कर देता है और उसके ऐसा करते ही David को अपनी मौत दिखने लगती है और इसीलिए वो Alex से पूछता है कि आखिर तुम इतने पावरफुल कैसे बन गए, जिस पर Alex कहता है क्योंकि मैं किसी की एक्सपेक्टेशंस को अपने शोल्डर पर ज़िम्मेदारी के तौर पर नहीं रखता, बल्कि मैं अपनी लाइफ खुद जीता हूँ। तब ये सुनकर David Alex से कहता है कि काश मैं भी तुम्हारी तरह होता, लेकिन अब तो कुछ नहीं हो सकता क्योंकि सब कुछ तो खत्म हो चुका है। और David की ऐसा कहते ही वो हार जाता है, जिसके बाद Alex को विनर अनाउंस करके उसे एंशिएंट डिवाइन बुक का ट्रेजर दे दिया जाता है। तब ये देखकर वहाँ पर खड़े हुए सारे लोग काफ़ी हैरान थे कि Alex ने डबल प्यूपल वाले आदमी को हरा दिया। साथ साथ मार्क भी काफ़ी दुखी हो गया था, लेकिन दूसरी तरफ़ जिया इस सबसे काफ़ी खुश हो जाती है, जहाँ पर फायर किंग कहते हैं कि अब मैं Alex पर यकीन कर सकता हूँ कि वो अपने किसी भी दुश्मन को हरा सकता है। उधर फॉक्स गर्ल अपनी बहन जेसिका से कहती है कि Alex ने तो David को हरा दिया, तो तुम्हारी तो David को सिखाई गई सारी मेहनत जाया चली गई। इस पर जेसिका कहती है कि कुछ भी हो कभी जाया नहीं जाता। उधर वो दूसरा किंग Alex से कहता है कि बहुत जल्द एक काफ़ी बड़ा खतरा आने वाला है, इसीलिए तुम्हें जल्द से जल्द खुद को और ग्रो करना होगा। और उनके ऐसा कहते ही ये एपिसोड्स यहाँ पर एंड हो जाते हैं। Thank you for watching.